Welcome back to all of you my dear students. मैं Gireesh Singh आप सभी का स्वागत करता हूँ। यूपी बोर्ड नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है देखना, क्योंकि यहाँ पर मैंने most most important long answer type question लिया है। और मैं आपको बता दूँ इस लेसन से, जी लेसन का नाम है from the diary of Anne Frank. ये आपका लेसन नेम हो गया। देखिए एक मिनट, आपका लेसन है from the diary of Anne Frank. इस लेसन से मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर बनेगा, तो सीरियसली इस लेसन को पढ़ें। तो इसका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट long question मेरे अकॉर्डिंग बनता है, देखिए long question तो कोई सा भी आ सकता है, किसी भी तरीके से एग्जाम में पूछा जा सकता है, फिर भी अपने एक्सपीरियंस के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि इस लेसन से Anne Frank का जो करेक्टर है वो पूछा जा सकता है कि वो किस प्रकार की लड़की थी Anne Frank. तो किस प्रकार की लड़की थी, which type of girl she was, तो मतलब है करेक्टर हमें उसका स्केच करना है, ठीक है। तो character sketch ऐसे भी हो सकता है और इस तरह से हो सकता है question, give a brief sketch of Annie's life. तो देखिए, तो इसके करेक्टर में क्या-क्या लिखा गया है आप अच्छे से पढ़ लें, और बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज मैंने यूज़ की है, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है। इस long question को जब पढ़ेंगे तो बहुत ही आपको इंटरेस्टिंग लगेगा और ये लेसन ही बहुत अच्छा है, इंटरेस्टिंग लेसन है, पढ़ने में मज़ा आता है। यदि आपने अभी तक इस लेसन को नहीं पढ़ा है तो आप ज़रूर इसका, इसको पढ़ ज़रूर लें, क्योंकि पढ़ने के बाद ही आपके सारे सॉल्यूशंस निकल कर आते हैं जो भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हेडिंग, इंट्रोडक्शन हेडिंग, हेडिंग है जिसकी स्पेलिंग आपको अच्छे से याद करनी है, और इसी तरीके से अंडरलाइन वगैरह करके बीचों बीच कॉपी में ऐसे हेडिंग डालेंगे, फिर नीचे से लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। राइटिंग पर विशेष ध्यान दें मेरे प्यारे बच्चों, लिटरेचर में यदि अच्छे मार्क्स पाना चाहते हैं तो राइटिंग पर ध्यान दें और साफ सफाई। अब इस हेडिंग में लिखा गया the lesson from the diary of Anne Frank, ये लेसन नेम मैंने लिखा कैपिटल लेटर से। The lesson from the diary of Anne Frank is an autobiography, यह ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा है। Of Anne Frank, Anne Frank की यह एक आत्मकथा है। यह पाठ जो है Anne Frank की क्या है, ऑटोबायोग्राफी, इज लगाकर लिख देंगे। फर्स्ट सेंटेंस क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होगी। She was a thirteen year old school girl, ये स्कूल गर्ल मिलाकर आपको लिखना है, ये थोड़ा गैप हो गया, स्कूल गर्ल मिलाकर लिखना है। तो she was a thirteen year old school girl, वह तेरह साल की स्कूल जाने वाली लड़की है, ठीक है। वाजवर का प्रयोग है, इसमें कुछ डिफिकल्ट नहीं है। आगे, she had a loving family, उसके पास उसकी एक प्यारी सी फैमिली भी है, प्यारी सी फैमिली थी उसके पास। Had she had a good home, उसका एक अच्छा घर भी था। आल्सो माने भी उसके पास अच्छा घर भी था। But she did not have any friends, लेकिन उसका कोई मित्र नहीं था। But she did not have any friends, कोई मित्र नहीं था। ये इंट्रोडक्शन हो गया। आगे देखते हैं, नेक्स्ट हेडिंग है a beautiful intelligent and smart girl, सुंदर, होशियार और स्मार्ट गर्ल। यहाँ पर हम इसमें आगे देखेंगे क्या-क्या लिखा गया है। देखिए बड़े अच्छे से देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल, इजी और इंटरेस्टिंग लैंग्वेज है। यदि आपने इस तरह से बिल्कुल तैयार कर लिया, ऐसे ही साफ सुथरा अंडर राइटिंग सॉरी अंडरलाइन करके हेडिंग पर अच्छे से लिखा, तो आपको पूरे पूरे मार्क्स इस क्वेश्चन में मिलने वाले हैं। तो देखिए कैसे प्रूव करेंगे कि वो इस टाइप की लड़की थी, ब्यूटीफुल, इंटेलिजेंट और स्मार्ट थी या नहीं थी। सी वाज ए ब्यूटीफुल, पहला सेंटेंस आप इस हेडिंग से ही बना देंगे, सी वाज लिखेंगे और आगे ये पूरी हेडिंग लिख देंगे, she was a beautiful intelligent and smart girl, वह सुंदर, होशियार और स्मार्ट गर्ल थी। ठीक है, बुद्धिमान लड़की थी। व्हेन हर टीचर, जब उसके टीचर ने gave her the punishment, gave माने दिया, हर माने उसको, पनिशमेंट माने सजा, कहे कि ऑफ राइटिंग एन एसे, एक निबंध लिखने की। जब उसके टीचर ने उसे निबंध लिखने की सलाह दी, सॉरी सलाह नहीं पनिशमेंट दिया, तो एवरी टाइम, यहाँ कॉमा लगाओगे, एवरी टाइम हर बार, सी इम्प्रेस्ड, उसने प्रभावित किया, हर अपने, impressed her by her arguments. Her teacher, यहाँ पर देखिए इम्प्रेस्ड हर लिखा, हर के बाद आप टीचर और यहाँ पर ऐड कर लें। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो उसने हर बार क्या किया, अपने टीचर को इम्प्रेस किया। कैसे इम्प्रेस कैसे किया, बाय हर आर्ग्यूमेंट्स, अपने तर्क देकर। तो हुई ना ब्यूटीफुल, इंटेलिजेंट और स्मार्ट गर्ल। इसके बाद में नेक्स्ट हेडिंग है an emotional girl, an emotional girl, भावुक लड़की। तो कैसे भावुक लड़की थी वो हम प्रूव करेंगे। एक सेंटेंस हमने लिखा है, व्हेन शी पास, देखिए मैंने पूरा ध्यान रखा है कि आपका बहुत बड़ा भी क्वेश्चन ना रहे, छोटा भी ना रहे, बिल्कुल फिक्स्ड लिखवाया जिसमें पूरे पूरे मार्क्स मिले। When she passed sixth class, जब उसने छः पास किया था, she cried at the time of farewell. तो फेयरवेल, फेयरवेल किसे कहते हैं, विदाई को। फेयरवेल किसे कहते हैं, विदाई को। तो विदाई के टाइम शी क्राइड, वह रोई थी, from her teacher Mrs Q, miss, Mrs Cuperus, जो टीचर थी उसकी मिसेज क्यूपरस, उनसे जब उसने फ्रॉम हर टीचर, अपने टीचर से जब उसने फेयरवेल किया था, उस टाइम शी क्राइड, वह रोई थी। इससे साबित होता है कि वो इमोशनल लड़की थी। ठीक है, अच्छा, हर लोनलीनेस, नेक्स्ट हेडिंग है हर लोनलीनेस।
तो यहाँ पर देखिए लोनलीनेस में हम क्या लिखेंगे। लोनलीनेस का मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चों सूनापन, एकांत फील करना। तो इसमें मैंने लिखा है दो, एक मिनट, though she had a good family and good home, यद्यप उसके पास गुड फैमिली थी, गुड होम था, फिर भी शी फेल्ट लोनली, फिर भी वह अकेलापन महसूस उसने किया। As she did not have any real friend, क्योंकि उसके पास कोई रियल फ्रेंड नहीं था। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग देखिए, अ क्रिएटिव गर्ल, क्रिएटिव रचनात्मक लड़की, उसने क्या रचना ऐसी की थी, हम देखिए एक सेंटेंस से लिखेंगे। She wrote a diary named Kitty, उसने किटी नाम की एक डायरी लिखी थी। At the age of thirteen, सिर्फ तेरह वर्ष की थी तभी। तो हुई ना क्रिएटिव लड़की, रचनात्मक लड़की हुई ना, हुई कि नहीं हुई बताइए, हुई। ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा है इसी बात पर प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दें ताकि उनका भी भला हो। ध्यान रखिए, कर भला तो हो भला, खुद अच्छे तो जग अच्छा, हम बुरे तो जग बुरा। इसलिए अच्छाई करिए, अच्छाई रिटर्न में आपको जरूर मिलेगी। शेयर कर दीजिए, ठीक है। टॉकेटिव गर्ल, <coughs> बातूनी लड़की, बातूनी लड़की, ये हेडिंग है, बहुत ही अच्छी हेडिंग है, इंपॉर्टेंट भी है, लिखना जरूरी है इसको। She was a talkative girl, talkative से मतलब होता है बातूनी। She was a talkative girl, वह बातूनी लड़की थी। हर टीचर, उसके जो टीचर थे mister Keesing, mister Keesing punished her, उन्होंने पनिश किया था उसको, सजा दी थी for talking too much in the class, class में बहुत अधिक टॉकिंग करने के कारण उनके टीचर मिस्टर कीसिंग ने उन्हें पनिशमेंट दिया था। लास्ट हेडिंग कंक्लूजन में देखिए क्या लिख देंगे मेरे प्यारे बच्चों। कंक्लूजन में ऊपर जो कुछ भी लिखा है सबको मिलाकर लिख देंगे, हमें कुछ नहीं रटना है। दस माने होता है इस प्रकार, इस प्रकार वी कैन से हम कह सकते हैं, दैट माने की, क्या कह सकते हैं, Anne Frank नाम लिखेंगे। बाज माने थी, क्या थी लिख दो ऊपर की हेडिंग, ब्यूटीफुल थी, इंटेलिजेंट थी, ऊपर सी हेडिंग यही सब हैं, स्मार्ट थी, और लास्ट में एंड लगाकर टॉकेटिव गर्ल लिख देंगे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि Anne Frank एक सुंदर, होशियार, बुद्धिमान और बातूनी लड़की थी। देखिए कितने आराम से आपका ये long question हो गया, हो गया कि नहीं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये मेरा बिल्कुल फिक्स्ड, एकदम सटीक लैंग्वेज में, इंटरेस्टिंग और इजी लैंग्वेज में जो long question है आपको पसंद जरूर आया होगा। अगर पसंद आया है तो मुझे कैसे पता लगेगा बताओ भाई, कैसे पता लगेगा? लाइक कर दीजिए तो मुझे पता लगेगा, कमेंट कर दीजिए तो मुझे पता लगेगा, और शेयर भी कर दीजिए तो भी मुझे पता लग जाएगा। ठीक है, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सेहत का ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ते रहिए, अच्छे मार्क्स लाइए, घर वालों का नाम रोशन करिए और अपना भी नाम रोशन करिए। Thanks for watching my this video.